नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel पर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आत्महत्या करने वाले इंसान की हाथ की रेखाएं कैसी होती हैं। इस चित्र में हाथ की मुख्य रेखाएं बनाई गई हैं। यह हाथ की पहली मुख्य रेखा है, इसे हम हृदय रेखा कहते हैं। यह रेखा हाथ की दूसरी मुख्य रेखा है, इसे हम मस्तिष्क रेखा कहते हैं। और यह रेखा हाथ की तीसरी मुख्य रेखा है, इसे हम जीवन रेखा कहते हैं। आमतौर पर मस्तिष्क रेखा हाथ के इस कोने से निकलती हुई सीधी चलती है और हाथ के दूसरे कोने तक पहुंच जाती है। दोस्तों, सभी लोगों के हाथों में मस्तिष्क रेखा लगभग इसी तरह से होती है, परंतु कुछ हाथों में मस्तिष्क रेखा सीधी न चलती हुई नीचे की तरफ झुक जाती है। जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं, मस्तिष्क रेखा नीचे की तरफ झुकी हुई है। जब किसी इंसान के हाथ में इस तरह की मस्तिष्क रेखा होती है तो वह बहुत अधिक सेंसिटिव होता है, बहुत ज़्यादा संवेदनशील होता है। ऐसा व्यक्ति बहुत ही छोटी-छोटी बातों पर चिंता करता है, बहुत ही छोटी-छोटी बातों पर वह टेंशन लेने लगता है। और जब यह मस्तिष्क रेखा नीचे की तरफ झुकते हुए जीवन रेखा में आकर मिल जाती है तो इस तरह का व्यक्ति बहुत ही छोटी बात को बहुत अधिक गंभीर समझ लेता है। वह छोटी-छोटी समस्याओं को बहुत अधिक गंभीर मानता है और बहुत अधिक तनाव में रहने के कारण जीवन में आत्महत्या कर लेता है। तो दोस्तों, यदि इस तरह की मस्तिष्क रेखा किसी इंसान के हाथ में हो तो अपने जीवन में बहुत अधिक तनाव तथा चिंता के कारण आत्महत्या करता है। आशा करते हैं आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। इसे ज़रूर शेयर करें जिससे यह महत्वपूर्ण जानकारी अन्य लोगों तक भी पहुंचे। धन्यवाद।